हेलो माइनम है दक्षारा ठाउर और इस आज एका दर्शी है तो हमारा ब्रभ्पी और आम मैं दिखाने वारी हमने मंदिर को तो यह रहे फ्रट पे रहा था कृष्टो और यह रहे हमारे कृष्ट जबाल कृष्टो और यह गड़िश और यह रहे सारे के सारे बगवारे आपको शो कर रहे हूं तो और अब मैं एक और चीज आपको दिखाना चाहती हूं यह देखो हां हां रुकोड़ा बाबू तो कैसा लगा आपको है हमारा बंदिश इससे बहुत सारे पकार के फोटो भी है और यह वीडियो का यह बोलना था मेंना कि आज एकादशी और एकादशी का ब्रता प्लीस रख रहा है हेलो फ्रेंड्स वैलकम टू मानव क्लासेज जैसे कि अभी आपने छोटी से ब्लॉगिंग की जलग देखी होगी कि मेरी बड़ी बेटी है अक्षरा यह बनाती रहती है इसका मन करता है डांसेंग एक्टिंग हालंकि स्टाडीज में भी बहुत अच्छी है आपने देखा ही होगा वीडियो में लेकिन मैं आपके छोटा सा मैसेज देना चाह रही थी कि अगर आपके बच्चे के अंदर कोई टालेंट है तो प्लीस उसे इग्नोर मत करिये उसे दबाएए मत उसे बार-बार बो चीज मत दिलाएए कि मैं जो कह रहा हूँ हो कर टीचर वरन, डॉक्र वरन, इंजिनर वरन बच्चे के अंदर कोई टालेंट है तो उसे निखरने दीजिए उसे पूरा मौका और टायम दीजिए जितना हो सके आपसे सकूर्ट कीजिए, निकलेक्ट मत कीजिए तो आज वैसे की मेरी बेटी ने बताया था कि आज एका दुषी है तो सभी को हैपी एका दुषी सब साते बोलो हैपी एका दुषी और एकादुषी हम बोल रहे हैं तो डैफनेटल सबसावे हैं इस डिफ्योहार ही है बस केवल इस फेस्टिवल में एक छुटा debe ही फ्रेंट होता है अधर फैस्टिवल के अंतर यह होता है कि इसमें हम कुछ पह жен नहीं करते हैं खाना झालार नहीं करते हैं अनाज्य आफल इंसका करें वह जरूरी है अगर आप खेंतर रोड़ी पूझत सけて joint है अगर विद्ध killer आप यह आप लिख अभर Uboun च सूह और अगर आप लोग चाहेंगे कि मैं भी एकादशी के बारे में कुछ आप लोगो को बताओं तो आप मुझे बोल दीजेगा क्योंकि जब इस तरह की बाते कोई गुरू कोई महात्मा पंडेत या फिर जो कथा वगरा बाचन करते हैं वो लोग बोलते हैं तो हम लोग अकसर क्वेशन आता है कि आप गिरस्त जीवन को क्या समझेंगे कितना कठेन होता है हम कैसे जीवन जी रहें लेकिन जब मैं यानि कि हम जैसे लोग जो वर्किंग में हैं मैं खुद वर्किंग वुमेन हूँ हूँ हाउस वाइप भी हूँ दो बच्चे हैं मेरे टीचर हूँ और मॉडन साइन्स से मैं बहुत जादा अट्रेक्ट हूँ ऐसा कुछ नहीं है कि मैं पुराने ख्यालों की महिला हूँ ऐसा नहीं है उसके बाप जो अगर मैं यह बोल रही हूँ कर रखना चाहिए शास्त्र विदी से जीवन को जीना चाहिए तो शायद थोड़ा से इंपैक् करते हैं तो हमें अपने सारे एंस पूरे हो जाते हैं और सारी चीजें मिल जाते हैं तो अगर जैसे मानव क्लासे जो मूल मंत्र है कि विधार्ती जीवन को मजबूत बनाना है यानकि इन बच्चों की जो नीव है उसे स्ट्रॉंग करना है तो केवल मॉडन साइन्स से यह केवल स्टडी से नहीं हो सकता आपको शास्त्रिक ग्यान यानकि शास्त्र वीधी भी अपने बच्चे को सिखाने चाहिए आप उन्हें गीता पड़ने के लिए और डेली रूटीन में नहीं हो पायतों वीकली कर लीजे वीक में दो बार कर लीजे ऐसा करके आप जो लिए एक अदेशी के बारे में यह बताना चाहते हूं कि जाने एंजाने हमसे कुछ ऐसी चीज हो जाती है जिसके लिए हमें पाप लग जाता है और भोगना भी पड़ता है काफी जो बहुत जादा अपन, कुछ नहीं होता है फनक बीड़ा होता है कि जिस प्रकति में आप रह रहे हो, प्रकति के लिए भी आपको कुछ न कुछ कॉंट्रबूट करना चाहिए, otherwise, प्रकति हमेशा हम को देती रहती है, हम उसको thanks भी नहीं बोलते हैं, हम लोग सुबह-सुबह उठके प्रकति को thanks बोलते हैं, क्योंकि प्रकति जो हमें दे रही है वो हम उसे रिटन कभी नहीं कर सकते तो एट लिसे छोटा सा थांक्यू तो बोली सकते हैं एवरी डेय इन मॉर्निंग नाइट सो प्लीज आपको यह बाते समझ में आ रही होंगी और आप इंप्लीमेंट करके देखें रिजर्ट आपके स अगर हम इसे मान भी लेते हैं तो उससे भी आपको रिजर्ट समझ में आ जाएंगे कि बहुत अच्छे रिजर्ट आपको मिलते हैं है और आपको यह जान के ताजब होगा मैंने फोर्स नहीं किया ता अपने दोनों बच्चों को कि आप एकादेशी का ब्रत रखिए के वल अपने लाद करती थी तो इस ने इस वजा से रखना स्टार्ट किया और इसने रख लिया इस वेरी इंपॉर्ड़न थिंग इस ने रख लिया मैं पूरे दिन से पूसती रही कुछ खाना है बिटा कुछ खालो कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है बट इसको कोई थोड़ी बीटी है वह तोड़ी गुस्सेवाली है लेकिन एकादेशी का ब्रत रखने से इसके अंदर यह जो गुस्सा है वह थोड़ा सा कंट्रोल होने लगाया अच्छा एक चीज़ और है कि हम जनम से ही कुछ भाव को लेके पैदा होते हैं जैसे कि अंदर गुस्सा होत अब तक की life में यह जाना है मैं इस पर कोई महर नहीं लगा रहे हैं this is my personal experience so मैं आपको बता रहे हूं कि यह खतम अभी नहीं होते हैं तो आप इसको थोड़ा सा change कर लो आप उलो बच्चों से कि इसे control करो that is point कि अगर आपको गुस्सा आ रहा है तो you will control this this way कि आपके इस गुस्से से किसी को khani नहों किसी को नुकसाल न पहुचे और आपको भी नुकसाल न पहुचे तो इसे control करो जो भी आपके अंदर ध्राव है जादा मात्रा में है तो इसे control करना है ज़रियों को control करना तो अब मेरी बेटी कुछ कहना चाहिए गनु बहुत इमोशनल है गनु बहुत जल्दी दिल लगा लेती है हमारे यह जो डॉगी से उनसे हमारे यह गूगल आया था आप में देखा होगा चैनल पर उससे बड़ा दिल लगा लिया उसने और कोई धोड़ी दे रुख जाता है प्रेंशिप कर लेती है दिल लगा लेती है रोने लग जाती है न गनु और आपको कैसा लग रहा ब्रत करते हुए अच्छा अच्छा भूलो अच्छा लग रहा है कुछ कहना चाहोगे आँ मैं मैं वोली यह तो फिर मैम ने बोला आप आप जाता है मुश्टन हो जाती हो तो एक काम करो, आप दिल भगवान से लगाओ. You mean by, कृष्ण भगवान से लगाओ. कृष्ण भगवान से, बर्मातमा से, हमारी प्रकती से, आप दिल लगाइए, क्योंकि वो आपको छोड़के कभी नहीं जाते हैं, और नहीं वो आपको हर्ड करते हैं. तो मेरा कहने का मतलब बस इतना था, तो आज के दिन हम पूरा भगवान को डिवोट करते हैं, भगवान से बात करते हैं, काना जी से बात करते हैं, और पूरे दिन अच्छी बाते करते हैं, और वैसे आज संडे को पड़ गई है तो हमें थोड़ा सा और एक्स्ट्राइम मिल जाएगा अधर्वाइस हम क्लास में होते हैं क्लास ले रहे होते हैं बच्चे को बढ़ा रहे होते हैं साथ में काना जी के बारे में बढ़ा रहे होते हैं और बोलते रहते हैं पूरी दिन ग अब बोलना चाहती हूँ मैं बोलना चाहती हूँ मैं मम्मी ते प्याहल के लिए नहीं कर लाइची मैं तो किसके लिए फिर लगा था उसको लगा था अच्छा काना जी से अट्रैक्ट हो गए थे आप अच्छा सौरी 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 तो मैंने यह बुला इसके लिए सौरी सौरी हो क्यों सौरी चलिए तो प्लीज बच्चों के साथ टाइम एक्सपेंड करिए बच्चों से प्यार करिए अक्सर आप लोग के कंप्लेंट्स होती हैं बच्चे हमारी बात नहीं मानते हैं बच्चे य जो जाएंगे नहीं बच्छमन से ही हो गई सब्सक्राइब करेंगे और इकादशी के वरत रिलेटेड या शास्त्रिक ग्यान से रिलेटेड अगर आपको कोई इंफोमिशन चाहिए तो डैफिनिटली आप कमेंट करिये हम आपको बताएंगे जो हमने एक्सपिरियंस किया है ह हम आपके साथ शेयर करेंगे एक संतुष्टी वाला जीवन आपको मिलेगा और आपको अच्हे लगाओ तो लायक अर अभी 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 नहीं अभी अभी तो आगे और भी बहो सारी चीजिए हैं तो सर्वी बात करेंगे उसका बाद हम आपको रिक्वेसrd करेंगे कि शेयर करिए, लाइक करिए, शब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए और जादा अच्छे लगाऊ तो एक अधुशी का ब्रत रखिए